नमस्कार, आप देख रहे हैं Punjab Kesari, मैं हूँ आपके साथ प्राची। विपक्षी दलों के गठबंधन इंडिया में शामिल दोनों पार्टियाँ aam aadmi party और Congress इस साल होने वाले लोकसभा चुनाव के लिए सीट बंटवारे पर बातचीत कर रही हैं। लेकिन उसी के बाद एक बड़ी खबर सामने आई। Chandigarh महापौर का आगामी चुनाव मिलकर लड़ने के लिए aam aadmi party और Congress ने गठबंधन बना लिया है। Congress के वरिष्ठ नेता पवन कुमार बंसल ने इस बारे में जानकारी दी। उन्होंने बताया कि समझौते के तहत aam aadmi party महापौर की सीट के लिए लड़ेगी, जबकि Congress वरिष्ठ उप महापौर और उप महापौर के पद पर चुनाव लड़ेगी। आइए आपको सुनाते हैं पवन कुमार बंसल ने क्या कुछ बताया।
राष्ट्रीय स्तर पर जैसे आप जानते हैं, इंडिया गठबंधन जो हुआ है उसमें Congress और आप दोनों उसके बीच में है, आपस में सहमति है और पार्टीज के साथ भी मिलकर समय समय पे जो उनकी मीटिंग्स हुई हैं शिखर के नेताओं की, हमारे Congress प्रेसिडेंट खड़गे जी, सोनिया जी, राहुल गांधी जी, वेणुगोपाल जी, ये चार Congress की तरफ से जाते रहे हैं, दूसरी तरफ से और लोग जाते रहे हैं। वहां ये आप आम सहमति बनी हुई है। इस वर्ष सभी ने इकट्ठे होकर लोकतंत्र के हित में, लोकतंत्र की जो भावनाएं होती हैं उनको बचाने के लिए, उनको मजबूत करने के लिए, जिन पे एक बहुत बड़ी ठेस पहुंची है पिछले समय में, तो उसके लिए सब इकट्ठे हुए हैं और उसी को आगे लेके जाते हुए अब पहला सबसे, अभी दूसरे चुनाव तो अभी बाद में आने हैं लोकसभा के, पहला हमारा कॉरपोरेशन का ये आ गया। उसी भावना के साथ हमारी यहाँ भी बातचीत आपस में होती रही है और फैसला यही है कि हम लोग जो मेयर की पोस्ट है वो आप पार्टी लड़ेगी, aam aadmi party, और जो दूसरे नीचे दो हैं सीनियर डिप्टी मेयर और डिप्टी मेयर, वो दोनों Congress को लड़े से लड़े।
वहीं बात करें पंजाब की, तो ये दोनों दलों की राज्य इकाइयाँ अभी तक एक दूसरे को रियायत नहीं देना चाहती हैं। Congress और aam aadmi party की ओर से अलग-अलग दावे करके कहा जा रहा है कि वो पंजाब की सभी तेरह लोकसभा सीट जीतेंगे। वहीं अगर हम बात करें Congress प्रत्याशी के नामांकन वापस लेने की, तो Congress उम्मीदवार जसबीर बंटी ने महापौर पद के लिए अपना नामांकन वापस ले लिया। इसी तरह आप उम्मीदवार नेहा मुसाबत और पूनम ने वरिष्ठ उप महापौर और उप महापौर पद के लिए अपनी उम्मीदवारी भी वापस ले ली है। आपको बता दें, आप और Congress ने Chandigarh महापौर के लिए जो गठबंधन किया है उसके चुनाव 18 जनवरी को होने वाले हैं। ये दो तरफा मुकाबला होने जा रहा है और विशेषज्ञ मानते हैं कि इससे दोनों दलों को बीजेपी पर बढ़त मिलेगी। Chandigarh की 35 सदस्यीय नगर निगम में बीजेपी के 14 पार्षद हैं। Congress ने 2022 और 2023 में मतदान में भाग नहीं लिया था, जिससे महापौर के चुनाव में बीजेपी की जीत हुई थी। अब देखना होगा कि इस बार के महापौर के चुनाव पर आखिर किसको बढ़त मिलती है।